एक बार की बात है, एक घने जंगल के अंदर एक जादुई खरगोश रहता था। खरगोश को गाजर बहुत पसंद थी। वह हर दिन जंगल में घूमता था और गाजर ढूंढता था। एक दिन खरगोश जंगल में घूम रहा था कि उसे एक बड़ी सी गाजर दिखाई दी। गाजर बहुत ही जादुई थी और उस पर रंगीन चमक थी। खरगोश ने गाजर को उठाया और उस पर बैठ गया। गाजर खरगोश को उड़ाकर जंगल के ऊपर ले गई। खरगोश को गाजर पर बैठकर उड़ना बहुत अच्छा लगा। वह हर दिन गाजर पर बैठकर जंगल के ऊपर उड़ता था और नए दोस्त बनाता था। खरगोश जंगल का सबसे खुश खरगोश बन गया। एक बार की बात है, एक बड़ी सी चींटी कॉलोनी में एक छोटी सी चींटी रहती थी। चींटी को अपने साथी चींटियों के साथ घूमना और काम करना बहुत पसंद था। वह हर दिन सुबह जल्दी उठकर कॉलोनी के लिए काम करना शुरू कर देती थी। एक दिन चींटी कॉलोनी के नेता को चोट लग गई और वह काम नहीं कर पा रहा था। चींटियों को एक नए नेता की जरूरत थी। सभी चींटियां एकत्रित हुई और उन्होंने चींटी को अपना नया नेता चुना। चींटी को नेता बनकर बहुत खुशी हुई। उसने अपने साथी चींटियों के साथ मिलकर कॉलोनी का काम करना शुरू कर दिया। चींटी एक बहुत ही मेहनती और समझदार नेता थी। उसने कॉलोनी के लिए कई अच्छे काम किए। चींटियों को अपना नया नेता बहुत पसंद आया। वे हर दिन चींटी के साथ मिलकर काम करते थे और खुशी खुशी रहते थे। चींटी चींटी कॉलोनी की सबसे खुश चींटी बन गई। एक बार की बात है, एक घने जंगल के अंदर एक अच्छी परी रहती थी। परी को जंगल में घूमना और लोगों की मदद करना बहुत पसंद था। वह हर दिन जंगल में उड़ती थी और लोगों को परेशानियों से बचाती थी। एक दिन परी जंगल में उड़ रही थी कि उसने देखा कि एक छोटी सी बच्ची रो रही है। बच्ची अपने घर का रास्ता भूल गई थी और उसे बहुत डर लग रहा था। परी बच्ची के पास गई और उससे पूछा कि वह क्यों रो रही है। बच्ची ने परी को अपनी परेशानी बताई। परी ने बच्ची को हाथ पकड़ा और उसके घर तक उड़ गई। बच्ची के माता-पिता को देखकर बच्ची बहुत खुश हुई। वे परी का बहुत धन्यवाद किया। परी ने कहा कि वह हमेशा लोगों की मदद करने के लिए तैयार है। परी जंगल की सबसे अच्छी परी बन गई।